Hello friend, welcome to my channel tech and investment. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि Mi TV X Pro में फुल sound setting के बारे में बात करेंगे। यहाँ फ्रेंड्स, आप ये भी कह सकते हैं कि android tv के जितने भी sound setting होते हैं टीवी में, उसके बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे, इनपुट से लेके साउंड तक। तो फ्रेंड्स, आप अगर tech and investment चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम ये बात करते हैं, ये Mi TV X Pro 50 inch का टीवी है, 40 वाट का डॉल्बी एटमॉस सपोर्टेड स्पीकर है। यहाँ फ्रेंड काफ़ी ज़बरदस्त साउंड इससे निकल के बाहर आता है, इसमें हमें bass भी फील होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, साउंड ज़बरदस्त है, लेकिन फिर भी अगर आप कुछ एक्स्ट्रा इसमें सेटिंग कर देते हैं तो वो सोने पे सुहागा है। तो फ्रेंड्स, तो चलिए चलते हैं टीवी के स्क्रीन में और देखते हैं कि आप क्या-क्या सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ फ्रेंड्स, तो हम थोड़ा सा आपको क्लोज़अप दिखाते हैं और देखते हैं कि आप अपने टीवी में sound setting में, इनपुट में क्या-क्या कर सकते हैं और किस सेटिंग से क्या होता है, उसके बारे में थोड़ा सा इस वीडियो में डिटेल में बात करते हैं। तो चलिए, तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम ये बात करेंगे कि यहाँ पे आपको टीवी के राइट हैंड कॉर्नर पे यहाँ पे सेटिंग देखने को मिल जाता है। यहाँ फ्रेंड्स, यहाँ से आप sound setting कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑल सेटिंग पे क्लिक करना है। ऑल सेटिंग में क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिस्प्ले एंड साउंड आता है। तो यहाँ पे राइट साइड में आप देख पा रहे हैं साउंड, और यहाँ पे ऑडियो आउटपुट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे आउटपुट डिवाइस टीवी स्पीकर है। यहाँ फ्रेंड्स, अगर आपने home theatre via optical cable से अगर कनेक्ट किया है तो यहाँ पे S slash P D I F को सिलेक्ट करना है। जी हाँ फ्रेंड, तभी आपका ऑप्टिकल केबल काम करेगा। अन्यथा अगर आप टीवी स्पीकर से चला रहे हैं तो टीवी स्पीकर यहाँ पे सिलेक्ट करके रखिए। जी हाँ फ्रेंड्स, ये तो रहा ऑडियो आउटपुट का। चलिए हम साउंड में जाते हैं। साउंड में डॉल्बी साउंड को आपको कस्टम करना है। उसके पहले आपको साउंड लेवलर को ऑन कर देना है। जी हाँ फ्रेंड, साउंड लेवलर को ऑन कर देना है। इस तरह से डॉल्बी साउंड को आपको कस्टम में सेलेक्ट करना है, तो आप अपने हिसाब से साउंड सेलेक्ट कर पाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, डॉल्बी एटमॉस अगर ऑफ है तो इसको यहाँ पे ऑन कर दीजिए। साउंड वर्चुअलाइज़र इसको भी ऑन कर दीजिए। surround sound लीवर को आप जो है 4 कर दीजिए, जितना ठीक है, बहुत ज़्यादा अगर बढ़ाएंगे तो साउंड साउंड टीवी स्पीकर से थोड़ा सा उतना कंफर्टेबल नहीं लगता है, तो फोर पॉइंट ठीक है। अगर आपने होम थिएटर वगैरह कनेक्ट किया है तब बढ़िया है। डायलॉग इन्हेंसर में आपको हाई कर दीजिए तो आपको जितने भी डायलॉग हैं टीवी के में, जब भी साउंड वगैरह या एक्शन सीन वगैरह आएगा तो आपको डायलॉग काफ़ी अच्छे से सुनाई देगा। तो डायलॉग एनहेंसर को यहाँ पे ऑन कर दीजिए। इक्वलाइज़र डिटेल, यहाँ फ्रेंड्स यहाँ पे तीन सौ हर्ट्ज़ के नीचे आपको bass रिप्रेजेंट करता है, उसके बाद मिड bass आता है सिक्स किलो हर्ट्ज़ और ट्वेल्व किलो हर्ट्ज़, इसको आप बढ़ाएंगे तो आपको treble बढ़ेगा। तो अगर आपको bass मीडियम चाहिए तो फाइव टू सिक्स करिए। यहाँ फ्रेंड हंड्रेड हर्ट्ज़ को टू फिफ्टी हर्ट्ज़ को टू या थ्री कर दीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, और सिक्स हंड्रेड हर्ट्ज़ को सिक्स, वन किलो हर्ट्ज़ को two, two point five kilo hertz को four, six point zero kilo hertz को आपको सिक्स या सेवन कर दीजिए तो यह treble इंक्रीज होगा। तो ट्वेल्व किलो हर्ट्ज़ को भी फाइव टू सिक्स कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ऊपर का आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो वो bass इंक्रीज होगा, मिड में मिड bass इंक्रीज होगा, और नीचे आप सिक्स किलो हर्ट्ज़ या ट्वेल्व किलो हर्ट्ज़ को इंक्रीज़ करेंगे तो treble इंक्रीज़ होगा। तो फ्रेंड्स उसके बाद अगर आपको कुछ नहीं अच्छा लग रहा है तो यहाँ पे रिस्टोर कर दीजिए, रिस्टोर डिफ़ॉल्ट सेटिंग। तो यहाँ आपका जितना भी सेटिंग आपने किया था वो सब रिस्टोर हो जाएगा, फिर से आप सेटिंग कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर आप कोई भी वीडियो वगैरह प्ले प्ले करते हैं तो फ्रेंड्स आप अपने रिमोट से यहाँ पे पैचवाल बटन को प्रेस करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, पैचवाल बटन को प्रेस करना है, लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे पिक्चर, साउंड, इनपुट सब कुछ आ जा रहा है। तो यहाँ पे sound setting में डायरेक्ट आप चले जाएंगे और कुछ अगर आपको चेंज करना है तो डायरेक्ट आप वीडियो अगर चलता रहेगा तो डायरेक्ट आप एक्सेस कर पाएंगे sound setting को। ये काफ़ी अच्छा चीज़ है। उसके बाद फ्रेंड्स हम बात करते हैं sound setting से रिलेटेड ही यहाँ पे इनपुट। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे इनपुट पे आइए, जितने भी एच डी एम आई पोर्ट हैं उसमें से एक H D M I A R C भी होता है। अगर ए आर सी को अच्छे से आपको चलाना है तो H D M I control turn on to make C E C and A R C available, इसको आपको ऑन करके रखना पड़ेगा। और उसके नीचे है डिवाइस ऑटो पावर ऑफ, मतलब power off H D M I device with the T V. अगर इसको आप ऑन कर देंगे तो H D M I device power off हो जाएगा आपके टीवी के साथ अगर आप टीवी ऑफ करते हैं। और टीवी को ऑन करना चाहते हैं एच डी एम आई डिवाइस के साथ, power on the TV with H D M I device, तो इसको भी आप ऑन कर सकते हैं। Start to play when a source is connected, यहाँ पे आप क्लिक करके रखिए। तो फ्रेंड्स, ये सब सेटिंग बहुत ज़रूरी है, इसको आपको करके रखना चाहिए। बाकी आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा, और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please tech and investment channel को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और H D M I A R C आप जब भी कनेक्ट करिएगा तो इतना ध्यान दीजिएगा कि आपका जो सेट टॉप बॉक्स अगर आपने टाटा स्काई वगैरह लगाया हुआ है तो पहले साउंड बार को ऑन करिए टीवी के साथ, उसके बाद टाटा स्काई को ऑन करिए। तो फ्रेंड्स, टीवी को थोड़ा सा कैच करने में आसानी होता है क्योंकि दोनों H D M I device है। तो पहले आप साउंड बार कनेक्ट कर लीजिए ए आर सी के थ्रू, उसके बाद फिर आप अपने टाटा स्काई या डिश टीवी जो भी आपने लगाया है H D M I device, तो उसको आपको ऑन करना है, पावर ऑन करना है उसके बाद। तो फ्रेंड्स, काफ़ी स्मूथली ये वर्क करेगा।